Hello everyone, welcome back. तो आज की इस वीडियो के अंदर जो है हम machine learning की कुछ अप्रोचेस का इंट्रोडक्शन लेंगे और ये वीडियो जो है हमारी एक एक्सप्लेन्ड या डिटेल्ड वीडियो नहीं होगी। इस वीडियो के अंदर जो है हम हमारी machine learning approaches को इंटीमेट करेंगे, यानी कि इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि वो कौन-कौन सी ऐसी machine learning approaches है जो कि करंट टाइम पे जो है artificial intelligence या मैं बोल सकता हूँ machine learning industry के अंदर जो है ये एल्गोरिदम कंटिन्यूसली या फिर ये अप्रोचेज जो है वो कंटिन्यूसली यूज़ की जाती हैं। तो बहुत सारी ऐसी फील्ड्स हैं, बहुत सारी ऐसी टेक्नोलॉजीज़ हैं जहाँ पे इन machine learning approaches का यूज़ किया जाता है। तो इस वीडियो के अंदर जो है मैं आपको वो सात ऐसी यानी कि top seven machine learning approaches के बारे में बताऊंगा या इंटीमेट करूंगा कि ये जो है हमारी top seven machine learning approaches जितनी भी AI बेस्ड इंडस्ट्री है उसके अंदर यूज़ की जाती है। तो सबसे पहली इसके अंदर आती है हमारी artificialneuralnetwork. तो artificialneuralnetwork जो है ये हम प्रीवियस वीडियोस में भी डिस्कस कर चुके हैं कि ये जो है हमारी सुपरवाइज्ड लर्निंग कैटेगरी की जो है हमारी अप्रोच होती है और इसका यूज़ जो है हम हमारी जितने भी machine learning बेस्ड industries है जहाँ पे रिकग्निशन का काम होता है वहाँ पे जो है इसका यूज़ किया जाता है। तो इस वीडियो के अंदर जो है मैं डिटेल्ड में इन सभी एप्लीकेशंस को, इन सभी एल्गोरिदम को नहीं डिस्कस करने वाला हूँ और artificialneuralnetwork की जो इंट्रोडक्टरी वीडियो होगी यानी इस अप्रोच की जो हमारी इंट्रोडक्टरी वीडियो होगी वो हमारी नेक्स्ट वीडियो रहने वाली है, जिसके अंदर हम डिटेल्ड और एक्सप्लेन्ड वे में जो है artificialneuralnetwork को पढ़ेंगे। सेकंड आती है इसके अंदर हमारी clustering, जिसके अंदर जो है हमारे पास आउटपुट डेटा हमें नहीं अवेलेबल होता। थर्ड आती है रीइंफोर्समेंट लर्निंग। रीइंफोर्समेंट लर्निंग के अंदर क्या होता है, इसके अंदर जो है आपके पास ना ही इनपुट रहता है और ना ही आउटपुट रहता है, मशीन जो है ऑटोमेटिकली वो सीखती है। अब इसके लिए जो है वो क्या करती है, इसके लिए बहुत सारी डिफरेंट एल्गोरिदम्स है जिनका जो है इंट्रोडक्शन जो है मैं हमारी आने वाली वीडियोस के अंदर आपको प्रोवाइड करूँगा। नेक्स्ट आती है डिसीजन ट्री लर्निंग। अब डिसीजन ट्री लर्निंग जो है, जैसे कि इसके नेम से ही आपको पता चल रहा होगा कि इसके अंदर जो है हम डिसीजन ट्री यानी कि जैसे आपने डेटा स्ट्रक्चर्स के अंदर कुछ एक स्पेसिफिक डेटा स्ट्रक्चर पढ़ा होगा ट्री, उसके अंदर क्या होता है एक हायरार्की फॉलो होती है रूट नोड से लेके चाइल्ड नोड्स तक। अब उसी हायरार्की को जो है हम डिसीजन लेने के लिए जो है यूज़ करते हैं, यानी कि यहाँ पे वो ट्री डेटा स्ट्रक्चर यूज़ किया जाता है जिससे जो है हम प्रिडिक्शन कर सकते हैं या फिर कोई डिसीजन ले सकते हैं। अब इसका एग्जाम्पल मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, वेदर फोरकास्टिंग के लिए जो है इसका यूज़ किया जाता है।
Bayesian networks, support vector machine और जेनेटिक एल्गोरिदम्स। ये तीन ऐसी हमारी एल्गोरिदम है या मैं बोल सकता हूँ machine learning अप्रोच है जिनका जो है करंट टाइम पे इंडस्ट्रीज़ जो भी रिलेटेड है machine learning से, artificial intelligence से, वहाँ पे जो है हमारी machine learning की ये अप्रोचेज जो है सबसे ज़्यादा यूज़फुल है। और ये वो सात ऐसी machine learning approaches है जो हम इस यूनिट के अंदर जो है डिस्कस करेंगे हमारी आने वाली नेक्स्ट सेवन वीडियोस के अंदर। Thank you.